हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन का स्टेटमेंट है हमारा कि A G P consist of an even number of terms, एक G.P. में even number of terms हैं। If sum of all the terms is five times the sum of terms occupied odd places, अगर सारी terms का सम मतलब पूरी टोटल इवन terms का जो सम है वो फाइव टाइम्स है सम ऑक्यूपाइड odd places, जो odd places की terms है उसके सम के बराबर, then find its common ratio. तो आपको इसका common ratio find करना है, ठीक है। अब देखो G.P. के अंदर कितने term है, इवन terms हैं, तो मतलब A one, A two, A three, A four से लेकर के A N minus one, A N, A N plus one से लेकर के A two N minus one, A two N, ठीक है। ये मेरे पास एक G.P. बन गई जिसके अंदर देखो टू एन मतलब इवन नंबर ऑफ terms है। अब इसमें ऑड वाले कौन से हैं, ए वन, ए थ्री से लेकर के मान लो जो भी है ये A two N minus one, क्योंकि ये इवन है तो इससे पहले वाला term आपके पास क्या हो गया, ऑड हो गया, ठीक है। अब इसने बोला sum of all the terms, इन सभी terms का सम मतलब A one plus A two plus A three plus A four से लेकर के बीच वाले term नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, यहाँ पे A two N minus one plus का A two N is equal to five times है सम ऑफ odd places वाले terms का, और sum of terms occupied odd places मतलब ए वन प्लस का ए थ्री प्लस का ए फाइव से लेकर के A two N minus one, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सिर्फ ऑड terms हैं, यहाँ पे ऑड और इवन दोनों हैं। अब मैं सिर्फ ऑड वाले terms को उस तरफ माइनस में लेके जाऊंगा तो आएगा ए टू प्लस का ए फोर से लेकर के A two N is equal to five times, five को मल्टीप्लाई कराऊंगा तो five A one, five A three plus का फाइव ए फाइव से लेकर के five A two N minus one में माइनस करेंगे A one minus A three से लेकर के माइनस का A two N minus one, ठीक है। तो देखो इसमें से, इसमें से फाइव ए वन में से ए वन गया तो क्या बच गया, ये बच गया four A one, A three में से ए थ्री गया तो ये बच जाएगा आपके पास फोर ए थ्री, इस तरीके से भी बच जाएगा फोर ए फाइव से लेकर के four A two N minus one, इसमें से माइनस हो गया, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है ए टू प्लस का ए फोर से लेकर के ए टू एन, ठीक है। अब यहाँ से फोर कॉमन आ रहा है, फोर कॉमन ले लोगे तो आएगा A one plus A three plus ए फाइव से लेकर के A two N minus one, यहाँ पे A two plus A four से लेकर के ए टू एन, ठीक है। अब ये आपके पास ये भी टोटल एन terms है और ये भी टोटल एन terms है, क्योंकि ये एन इवन और ये एन ऑड है, टोटल मिला के टू एन terms है हमारी, ठीक है। तो अब इसको अगर हमें सॉल्व करना है तो इसका फर्स्ट term क्या है, इसका इस वाले G.P का फर्स्ट term, फर्स्ट term इस वाले G.P का है ए टू, और रेशो इसका कितना है, common ratio A four by A two, A four by A two, A four का मतलब ए आर की पावर थ्री, ए टू का मतलब ए आर, तो ये कितना हो गया आर स्क्वायर, ठीक है। इसी तरीके से इसका फर्स्ट term है, इसका फर्स्ट term है ए वन और इसका रेशो है ए थ्री अपॉन में ए वन, मतलब ए आर स्क्वायर अपॉन में ए, ये भी आ गया आर स्क्वायर, ठीक है। और अगर मान लो हमने लेट कर लिया कि आर ग्रेटर देन वन है, तो इसलिए आर स्क्वायर भी आपका एक से बड़ा ही होगा, ठीक है। आप लेस देन भी लेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका सम क्या हो जाएगा, फर्स्ट term, भाई एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एस एन का फॉर्मूला ये होता है हमारा, अगर आर ग्रेटर देन वन होता है तो होता है ए आर की power N minus one upon में आर माइनस वन। तो ए की जगह पे क्या आएगा, ए टू आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ए टू, आर की जगह पे आएगा R square, R square minus one, ठीक है। फोर टाइम्स ए की जगह पे फर्स्ट term की जगह पे क्या आएगा ए वन, आर की जगह पे क्या आएगा आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर की पावर एन माइनस वन अपॉन में आर स्क्वायर माइनस वन। तो इससे पूरी वैल्यू कैंसिल आउट हो गई, ठीक है, पूरा कैंसिल आउट है। A two is equal to आ गया four A one, A two की वैल्यू कितनी होती है ए इन टू में R, four times A one की वैल्यू ए, ए से कैंसिल आउट तो आर इज इक्वल टू आ गया फोर, ठीक है ना, और ये इसका आंसर हो गया। क्लियर है।